What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover. आज का हमारा टॉपिक है National Commission for Scheduled Caste. Scheduled caste आज देखेंगे और शेड्यूल्ड ट्राइब कल देखेंगे। जो भी इसमें डिस्कस करूंगा उससे बाहर कोई क्वेश्चन जाने वाला है नहीं। और इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे लेक्चर के एंड में, जिसको अगर आप लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं अच्छे से तो आप लोग मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे आसानी से। आप लोग जितना स्कोर करना चाहते हैं उतना स्कोर कर पाएंगे अगर लेक्चर को अच्छे से सुनेंगे और क्वेश्चन जो लास्ट में दूंगा उनको अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे तो। ओके, तो स्टार्टिंग में देखेंगे हम कहाँ से कमीशन का इवोल्यूशन हुआ, फिर उसके बाद में हम इसके फंक्शंस देखेंगे और फिर इसके बाद में हम पावर देखेंगे और फिर इसके बाद में हम देख देखेंगे इससे रिलेटेड एम सी क्यूज। तो ये हमारा कंप्लीट लेक्चर चलने वाला है। आगे बढ़ने से मैं आप लोगों को और बताना चाहता हूँ इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू जो मैंने बताया था आप लोगों का पी आई बी या फिर उसके साथ में कुछ और भी चीज़ें स्टार्ट होने वाली हैं। एक आप लोगों का कंप्लीट लेक्चर होगा। लेक्चर की जो ड्यूरेशन हुआ करेगी वो अप्रोक्सीमेट हम लोग रखने वाले हैं पच्चीस से तीस मिनट के एयर फेयर में। काफ़ी इंटरेस्टिंग लेक्चर वो होने वाला है जिससे कि आप लोगों की एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी हो सके, उस तरीके से आप लोगों का वो लेक्चर होने वाला है। ठीक है, तो जल्दी ही उसको स्टार्ट करने वाला हूँ और जल्दी ही आप लोगों को उसकी डेट भी अनाउंस हो जाएंगी। बहुत जल्दी वो स्टार्ट होने वाला है जिससे कि आप लोग अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर सकें जो भी आप लोगों के आने वाले एग्जाम्स हैं। ओके, तो अगर हम सबसे पहले डिस्कस करें कि National Commission for Scheduled Caste, यहाँ पर डिस्कस किया जाए कि सबसे पहले यही बात आती है कि यार ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या फिर स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को यही पता होना चाहिए कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आर्टिकल तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस आर्टिकल, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस के तहत इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया है, हमारे संविधान में इसको रखा गया है। तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। देखिए, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी वो बॉडी होती है जिसके बारे में कुछ भी संविधान में रखा लिखा हुआ है, कुछ भी संविधान में लिखा हुआ है, तो जिसके रिलेटेड कोई भी फैक्ट संविधान में है तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गई। और जो बॉडी हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट में लॉ के द्वारा लोकसभा, राज्यसभा में और फिर प्रेसिडेंट के पास में साइन करवा के पास कराई जाती है, उसको बोलते हैं हम स्टैट्यूटरी बॉडी। ओके, तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो आज हम फिर से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी पे आ गए हैं। हम प्लानिंग कमीशन और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल डिस्कस करने के बाद में फिर से हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी पे आ गए हैं। एक बात और बता देना चाहता हूं कि सारे चैप्टर में कवर करके चलूंगा, चाहे आपके पास में लक्ष्मीकांत का फोर्थ एडिशन हो या फिफ्थ एडिशन हो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारे चैप्टर कवर करूंगा। बस आप लोगों को क्या करना है, बुक रखिए अपने पास और रिविजन करते रहिए और लेक्चर भी सुनते रहिए। ठीक है, तो बस अपना थोड़ा सा रिविजन पे आप लोग फोकस दीजिएगा तो फायदा उठा पाएंगे इन लेक्चर्स का अच्छे से। और चीजों को शेयर कर दिया कीजिए अगर लेक्चर पसंद आता है तो, हमेशा चीजें वही शेयर कीजिए पसंद आती है जो आपको फायदा पहुंचा रही है। कोई भी ऐसी चीज शेयर मत कीजिए सोसाइटी में जो नुकसान पहुंचा सके दूसरों का। ओके, इसके अलावा देखिए ये तो हो गई हमारे यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। अगर हम बात करें नेशनल कमीशन फॉर वुमेन जो कि नाइनटीन नाइंटी टू में बनाया गया, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी जो कि नाइनटीन नाइंटी थ्री में बनाया गया, National Commission for Backward Classes जो कि नाइनटीन नाइंटी थ्री में बनाया गया और National Commission for Human Rights Human Right Commission nineteen ninety three, National Commission for Protection of the Child या टू थाउजेंड सेवन। तो ये सारी स्टैट्यूटरी बॉडी हैं, ये सारी स्टैट्यूटरी बॉडी हैं। पर लेकिन आज की डेट में अगर देखा जाए इसके ऊपर अभी यहाँ पर कुछ आप लोगों ने न्यूज में भी सुना होगा कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस के बारे में काम चल रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये हम लोग देख सकते हैं आने वाले टाइम में किस तरीके से इस पे होती है। तो करंट अफेयर का भी यहाँ क्वेश्चन बन जाता है इससे रिलेटेड, वो आप लोगों को आगे जैसे जैसे अपडेट अपडेशन होती चलेगी मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करता चलूंगा। हल्की सी और इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा बता देता हूँ यहाँ पे अभी, देखिए आ, आगे पास होगा फिर वो आगे की आगे बताऊंगा आप लोगों को। आज की डेट में अगर बैक बात करूँ मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए National Commission for Backward Classes की, तो ये आता है minority Ministry of Social Justice and the Empowerment, ठीक है। तो मिनिस्ट्री आप लोग याद रख सकते हैं यहाँ पर Ministry of Social Justice and Empowerment के अंदर आता है। और इसके लिए जो बिल पास करने की बात चल रही है वो अप्रैल दो हज़ार सत्रह में, मतलब इसी साल में लोकसभा से पास हो चुका है, ठीक है। अब राज्यसभा में पेंडिंग पड़ा हुआ है, जब राज्यसभा से भी पास हो जाएगा और प्रेसिडेंट के साइन हो जाएंगे तब चीजें देखी जाएंगी कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया जाएगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग याद रखिएगा। अभी आने वाले टाइम में फिर कोई और अपडेट अपडेशन इससे रिलेटेड होगी तो आप लोगों को एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन तभी दे दी जाएगी। अब चलते हैं यहाँ पर National Commission for Scheduled Caste के इवोल्यूशन पे, मतलब कहाँ कहाँ से ये निकल के आया है। तो ओरिजिनली अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो बता चुका हूं आर्टिकल तीन सौ अड़तीस याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ओके। आर्टिकल तीन सौ अड़तीस के तहत ये बातें बताई जा चुकी हैं, पहले ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बताई जा चुकी हैं कि हम लोगों को यहाँ पर इनका ध्यान रखना है एस सी और एस टी का, ठीक है ना। तो जो भी हमारे यहाँ पर S C S T community की कम्युनिटी के हमारे यहाँ पर सिटीजन रहते हैं उनका ध्यान रखना है हम हमको लोगों को। और ध्यान रखने के लिए क्या बात की गई थी, ये बोला गया थी एक स्पेशल ऑफिसर आप लोगों के पास में होना चाहिए जो कि देखे इनके खिलाफ कोई गलत काम तो नहीं हो रहा है हमारी सोसाइटी में, मतलब इनको प्रोटेक्शन सोसाइटी इनको प्रोटेक्शन ठीक से मिल रही है क्या सोसाइटी से पॉइंट ऑफ व्यू से, एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, कल्चर इंटरेस्ट इनका हार्म तो नहीं हो रहा है। तो वो सारी बातें देखने के लिए स्पेशल ऑफिसर का यहाँ पर गठन करने की बात बोली गई थी आर्टिकल तीन सौ अड़तीस में। तो ओरिजिनली बात कर रहा हूँ, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में जो बातें बोली गई थी उसके हिसाब से मैं आप लोगों को यहाँ पर बातें बता रहा हूँ। ये ऑफिसर्स काम करेगा, इनके सेफगार्ड को देखेगा कि इनसे इनका कोई हनन तो नहीं हो रहा है, और उसके बाद में अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगा प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट के पास में बात लेके जाएगा कि हाँ ये इस तरीके से काम हो रहा है सोसाइटी में इनके लिए और इस तरीके से चीजें चल रही हैं। तो ये काम किया जा रहा था इस ऑफिसर्स के द्वारा, ओके। तो इसको ऑफिसर्स को बोला जाता है स्टार्टिंग में, तो इसको स्पेशल ऑफिसर्स और बाद में इसको डेजिग्नेटेड कर दिया गया था as a commissioner for schedule caste और शेड्यूल ट्राइब। तो ये बातें यहाँ पर चलती रही। इसके बाद में अगर बात करूं मैं यहाँ पर nineteen seventy eight, nineteen seventy eight में एक रिजोल्यूशन पास किया गया, रिजोल्यूशन पास किया गया यहाँ पर, ठीक है ना। मतलब एक non statutory multi member body बनाई गई। स्टैट्यूटरी का मतलब क्या होता है, पार्लियामेंट में पास किया जाना, तो पार्लियामेंट में पास नहीं किया गया, रिजोल्यूशन पास किया गया अपने आप ही मिनिस्ट्री में, गवर्नमेंट ने खुद ही रिजोल्यूशन पास कर दिया, ओके। अगर अगर वैसे बोलते तो स्टैट्यूटरी स्टेटस मिलता है इसको, ना कि नॉन स्टैट्यूटरी, अगर पार्लियामेंट में पास हो गया थी। तब क्या किया गया, इसको मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया, मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। और इसके साथ साथ में office of commissioner S C और एस टी जो कि यहां पर बनाया गया था वो चल रहा था पैरेलल में, उसको भी खत्म नहीं किया गया था। मतलब दो दो चीजें हो गई है प्रोटेक्शन करने के लिए, एक तो हो गई non statutory multi member body और दूसरा हो गया ऑफिस ऑफ कमिश्नर। तो ये चीजें साथ में चलती रही। इसके बाद में फिर क्या हुआ, नाइनटीन एटी सेवन में, नाइनटीन एटी सेवन में आप लोग लगा सकते हैं यहां से लगभग लगभग आप लोग देखें यहाँ से, मतलब डिफरेंस वही रहता है, एक एक डिकेड का डिफरेंस आप लोग लगा के चल सकते हैं। फिर से इसके फंक्शन जो थे वो मॉडिफाइड किए गए कमीशंस के, ठीक है ना, जो कमीशंस था यहाँ पर उसके फंक्शंस मॉडिफाई किए गए और उसको बोला जाने लगा National Commission for Schedule Caste and the Schedule Tribe. तो ये इसका नाम यहाँ पर थोड़ा मॉडिफाइड कर दिया गया, रीनेम कर दिया गया। तो आप लोगों से अगर यहाँ पर उसमें भी आ जाए लगाने के लिए कि किस तरीके से इसका इवोल्यूशन हुआ, पहले क्या बोला जाता था फिर क्या बोला जाने लगा, तो इस तरीके से आप लोग इसका इवोल्यूशन जरूर याद रखिएगा। ओके, तो काफी आप लोग समझ सकते हैं, काफी पुराने टाइम से हमारे स्वतंत्रता स्वतंत्रता का जब टाइम चला था उस टाइम पर भी हम लोगों ने देखा फ्रीडम स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंट में, उस टाइम पर भी काफी सप्रेस किया जाता था, अलग नजरिए से देखा जाता था, तो इनको प्रोटेक्शन देने के लिए सारी बात की गई। इसके अलावा बात रखना है आप लोगों को, इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है सिक्सटी फिफ्थ, ठीक है ना। तो पैंसठवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया, हमारे संविधान में संशोधन किया गया उन्नीस सौ नब्बे में, ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे में संशोधन किया गया संविधान में, और मल्टी मेंबर बॉडी को नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन ये बनाया गया National Commission for Schedule Caste and the Schedule Tribe. तो अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं पहले क्या था, पहले एक स्पेशल ऑफिस था, उसके बाद में क्या आ गया, एक यहां पर एक मल्टी मेंबर बॉडी बनाई गई रिजोल्यूशन पास करके। अब यहां पर यह बनाया गया पैंसठवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत, ये एक आप लोग समझ सकते हैं अब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बन गई, और इसने जो स्टार्टिंग में जो कमिश्नर था और जो रिजोल्यूशन के तहत दोनों सेटअप किया था इन सबको सबज्यूम कर लिया, बिल्कुल इस तरीके से जिस तरीके से जी एस टी के अंदर आप लोग देख सकते हैं सारे इनडायरेक्ट जो टैक्स है मैक्सिमम सबज्यूम कर दिए गए हैं, मतलब उसके अंदर समा गए हैं। इसी तरीके से ये दोनों इसके अंदर समा गए, और फिर यहाँ पर पैंसठवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आया जिसके तहत बोला गया National Commission for Schedule Caste and Schedule Tribe. Amendment number जरूर याद रखिएगा। ओके, इसी से आप लोगों के क्वेश्चन भी निकल के आने वाले हैं आगे, तो ये चीजें भूलना नहीं है, आप लोगों को याद रखनी है। इसके बाद में जब ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कितना था, ये था पैंसठवां, फिर ना सिक्सटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, इसके बाद में फिर एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ दो हज़ार तीन में। आप लोग देख सकते हैं उसका भी पिछले वाले की भी डेट आप लोगों को याद रखनी है, ये नब्बे में हुआ था, तेरह साल बाद फिर आप लोग देख सकते हैं तेरह साल बाद फिर से ये इसको सेपरेट कर दिया गया। किसको सेपरेट कर दिया गया, दो कमीशन अलग अलग बना दिए, National Commission for Schedule Caste और National Commission for Schedule Tribe, जिससे कि ढंग से इनकी देखरेख की जा सके, ठीक है, अलग अलग बॉडी रहे, दोनों अलग अलग देखभाल कर सके इनकी। तो अंडर आर्टिकल थ्री थर्टी एट ये याद रखना ही रखना है। और ये जब National Commission for Schedule Tribe बना तो इसके लिए एक्स्ट्रा आर्टिकल ऐड करना पड़ा कॉन्स्टिट्यूशन में, और इसको बोला गया आर्टिकल थ्री थर्टी एट ए। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, जहां पर भी आप लोगों को कैपिटल लेटर अमेंडमेंट देखने को मिले तो इसका मतलब है ये अमेंडमेंट के तहत ऐड किया गया है, ये ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था। ये बात आप लोग याद रखिए, पहले भी कई बार बता चुका हूं। ओके, तो ये ये यहाँ पे आप लोगों के लिए हो गया। तो ये कब किया गया, दो हज़ार तीन में। दो हज़ार तीन में यहां पर संशोधन किया गया, अमेंडमेंट किया गया, एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाया गया। इसके बाद में दो हज़ार चार में फिर यहां पर बॉडी आ गई। बॉडी क्या आ गई, separate National Commission for S C.
एस सी की अलग बॉडी बन गई और एस टी की अलग बॉडी बन गई। एस टी से रिलेटेड जो भी बातें हम लोग कल डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आज हम एस सी का देख रहे हैं। तो यहाँ पर अभी क्या चल रहा है, यहाँ पर एक चेयरमैन होता है, एक वाइस चेयरमैन होता है और तीन मेंबर होते हैं। तो ये एक इस तरीके की बॉडी होती है। ओके, और जो यहाँ पर ये अपॉइंट किए जाते हैं ये प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं और प्रेसिडेंट के हाथ में इनसे रिलेटेड अपॉइंटमेंट करने की पावर होती है। इनकी जो भी सर्विस रहनी है, जो कंडीशन रहनी है, जो इनका टेन्योर टाइम पीरियड रहना है, वो सारा काम डिटरमाइन करेगा प्रेसिडेंट। मतलब प्रेसिडेंट को पावर दे दी गई है इससे रिलेटेड। इनडायरेक्ट वे में जहां पे प्रेसिडेंट का नाम आता है वहां पे मतलब होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। मतलब इनडायरेक्ट वे में गवर्नमेंट काम करेगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर काम करेगी, but behalf of the president काम करेगी। ये चीजें मैं आप लोगों को सारी पहले बता चुका हूँ। प्लीज लेक्चर रिवीजन जरूर कर लीजिएगा जिसने नहीं किए हैं, रिवीजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। हर एक लेक्चर में ये बातें चिल्ला चिल्ला के बोलता हूँ तो कुछ ना कुछ तो रीजन होगा ही, तो आप लोग प्लीज इस पर फोकस देकर चलिए। ओके, आगे देख लेते हैं फंक्शन की बात की जाती है। जब फंक्शन की बात आती है तो सीधी सीधी बात ये देखने को मिलती है, अगर आप लोगों को बोला जाए कि देखिए अलग अलग बना दिया गया तो क्यों बनाया गया यार, देखने के लिए कि कि S C S T community जो भी है हमारी सोसाइटी में उनके साथ में कोई गलत काम तो नहीं हो रहा है। तो अभी हम फोकस देकर चलेंगे यहाँ पर एस सी कम्युनिटी के ऊपर। तो सबसे पहली बात तो यही है कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में इनको फायदे पहुंचाए गए हैं उनका लाभ इनको मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, इनके राइट्स का इनको हक मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या फिर कोई भी प्लानिंग की जा रही है, सोशियो इकोनॉमिक प्लानिंग की, की जा रही है स्टेट के द्वारा या फिर यूनियन के द्वारा, तो उनका इन, इन तक चीजें पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है। तो ये सब चीजों को काम किया जाता है यहाँ पर जो ये कमीशन है इसके द्वारा। मतलब देखा जाता है उनके साथ में कोई गलत काम तो नहीं हो रहा है, जो भी इनको मतलब जो भी इनके लिए फायदे पहुंचाने हैं उनको मॉनिटर करता है और इन्वेस्टिगेट करता है मैटर को। इसके अलावा ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, रिपोर्ट सबमिट करता है किस तरीके से ये वर्किंग चल रही है उसकी एनुअली, हर साल रिपोर्ट सबमिट करते हैं प्रेसिडेंट को। अब प्रेसिडेंट क्या करता है ये रिपोर्ट के बारे में आगे देखेंगे, पहले और देख लेते हैं। ये काम क्या करते हैं यहाँ पे प्रोटेक्शन का, वेलफेयर का, डेवलपमेंट का, जो भी इनसे रिलेटेड काम चल रहा है ये तो वो तो देखते ही देखते हैं। इसके अलावा अलग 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 से अगर प्रेसिडेंट स्पेसिफाई कर दे कि इस पर भी आपको फोकस देना है तो उस पर भी ये कमीशन फोकस देकर चलता है। तो इस तरीके से यहाँ पर कमीशन वर्क करता है, मतलब दोनों तरीके से कमीशन वर्क करता है, वहां पर फोकस रहता ही रहता है, इधर भी कमीशन का फोकस रहता है, तो दोनों तरीके से आप लोग याद रखिएगा। मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन क्या दे रखी है, इसके अलावा जो भी यहाँ पर एक्ट बनते हैं इसके लिए वो भी सब चीजें देखी जाएगी। इसके अलावा अगर प्रेसिडेंट भी अलग से कोई स्पेशल काम बता देता है तो उस पर भी फोकस रहता है कि उसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, वो सारा काम रहता है प्रेसिडेंट इसके कमीशन के हाथ में। नेक्स्ट अगर बात करी जाए यहाँ पर प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट के पास में रिपोर्ट सबमिट कर देता है कमीशन। इसके बाद में क्या होता है, इसके बाद में ये होता है कि वो रिपोर्ट जाती है पार्लियामेंट के पास में और पार्लियामेंट में डिस्कशन देखा जाता है, बात की जाती है कि क्या काम सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। इसके बाद में जो कमीशन, ये प्रेसिडेंट इसको आल्सो फॉरवर्ड the report किसको, गवर्नर को, गवर्नर को भी रिपोर्ट फॉरवर्ड की जाती है। ओके, गवर्नर को भी ये प्रेसिडेंट के हाथ में, गवर्नर को भी रिपोर्ट फॉरवर्ड करेगा और फिर गवर्नर क्या करेगा, वो स्टेट लेजिस्लेचर के सामने रखेगा, मतलब वहां पे पार्लियामेंट के सामने रखी जाएगी और यहाँ पर स्टेट की जो असेंबली होती है उनके सामने रखी जाएगी।
अगर दोनों दोनों पार्ट है, लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, तो दोनों में जाएगी, और जहां जहां पे असेंबली है वहां पर असेंबली असेंबली में जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग ये याद रखिएगा। गवर्नर को भी रिपोर्ट सबमिट की जाती है और रिपोर्ट सबमिट प्रेसिडेंट को की जाती है। प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में लेके जाता है, ना कि डायरेक्ट पार्लियामेंट में रिपोर्ट जाती है। प्रेसिडेंट is the intermediary, ठीक है, बिटवीन जो कमीशन है और पार्लियामेंट है हमारी, तो ये याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट जो देख लेते हैं, पावर की अगर बात की जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट तो बात आप लोगों को ये याद रखनी है, ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। सिविल कोर्ट की पावर है इसके पास में, ठीक है, क्रिमिनल कोर्ट की पावर नहीं है। अगर किसी की हत्या दे हत्या कर दी, इस तरीके कोई मैटर आ गया, मतलब वो जो क्रिमिनल अगर कोई एक्टिविटी होती है उसकी पावर इसके हाथ में नहीं है, सिविल कोर्ट की पावर है। जो भी सिविल जो एक्टिविटी है उसमें अगर कोई हनन होता है तो सिविल कोर्ट का मतलब क्या होता है, जैसे डाइवोर्स से रिलेटेड कोई केस आ गया या फिर बैंकिंग सिस्टम से रिलेटेड कोई केस आ गया, वहां पे बैंक्रप्सी से रिलेटेड, तो इस तरीके के जो केसेस होते हैं तो उसको बोलते हैं सिविल कोर्ट। ओके, तो सिविल कोर्ट सिविल केसेस देखता है, तो वो काम करता है। इसके द्वारा क्या पावर रहती है, समन कर सकता है या इन्फोर्स कर सकता है, कोई भी किसी भी पार्ट ऑफ the country के किसी भी पर्सन को बुला सकता है अगर इससे मैटर से रिलेटेड है। इसके अलावा किसी का भी रिकॉर्ड यहाँ पर छानबीन कर सकता है जो इनसे रिलेटेड है कि ढंग से इंप्लीमेंटेशन हो रही है या फिर कोई प्रॉब्लम कहीं पे हो तो नहीं रही है। एग्जामाइन कर सकता है कोई भी विटनेस या कोई भी डॉक्यूमेंट जो इशू किए जाते हैं इनसे रिलेटेड। इसके अलावा एनी अदर मैटर जो कि प्रेसिडेंट डिटरमाइन करता है वे भी मैटर यहाँ पर ये फोकस में ला सकता है। इसके अलावा देखिए क्या रहता है, एक तरीके से एडवाइस भी करता है, कहीं ना कहीं एडवाइस करता है, या फिर जो स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट रहती है वो कंसल्ट भी करते हैं किसके साथ में, जो कमीशन होता है तो कमीशन के साथ में कंसल्ट करते हैं। जो मेजर जो मेजर जो मेजर पॉलिसी होती है इनको जो इंपैक्ट डालती है लार्ज स्केल पे, मतलब इनके सोसाइटी के वेलफेयर के लिए या फिर एजुकेशन के लिए, हेल्थ से रिलेटेड कोई पॉलिसी आ रही है इनके लिए पर्टिकुलर इन्हीं के लिए अगर आ रही है तो उन पर कमीशन के साथ में डिस्कशन किया जाता है कि ऐसा ऐसा हम करने जा रहे हैं। इसके अलावा अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है रिलेटेड टू the O B C, क्योंकि देखिए अब तक ओ बी सी को बाहर रखा जा रहा है ना इन सब चीजों से, ओ बी सी कमीशन है, तो अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर यहाँ पर आता है या फिर Anglo Indian community, Anglo Indian community कौन सी थी जो कि यहाँ से अंग्रेज चले गए और फिर यहाँ पर उन कुछ अंग्रेजों ने इंडियन के साथ में और कुछ इंडियन ने अंग्रेजों के साथ में शादी कर ली, तो जो वो अलग सी एक कम्युनिटी बन गई है, तो उनके लिए भी अगर कोई बात होती है तो उससे रिलेटेड रिपोर्ट भी प्रेसिडेंट को सबमिट की जाती है, ठीक है। तो ये भी बातें अंदर इसके में आती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर। ओके, जो क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं अब आगे, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ठीक है, और ये रिक्वेस्ट प्लीज जरूर मानिएगा। अभी अब वीडियो को पॉज कर दीजिएगा और क्वेश्चन को पढ़िएगा। क्वेश्चन पढ़ने के बाद में अपना आंसर दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में, उसके बाद में वीडियो को आगे चलाइएगा, तभी आप लोगों ने जो पीछे का पूरा लेक्चर सुना है उसका भी फायदा हो जाएगा आप लोगों को यहीं पे, और आप लोगों की प्रैक्टिस भी हो जाएगी साथ साथ में। तो टू इन वन हो जाएगा यहाँ पे, एक साथ में दो दो काम हो जाएंगे आप लोगों के, तो अच्छे से आप तभी इसको एंजॉय कर पाएंगे। तो वीडियो को पॉज कीजिएगा, उसके बाद में क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा और तभी आगे बढ़िएगा। ओके, तो बात क्या की जा रही है, which of the following is are the true regarding the National Commission of S C, ठीक है ना, शेड्यूल कास्ट। तो शेड्यूल कास्ट के ऊपर फोकस दिया जा रहा है। तो ओरिजिनली ओरिज बात की जा रही है, फर्स्ट में बात की जा रही है originally the constitution just had the special officer, मैंने बताया था ना आप लोगों को, for S C and S T. क्या ओरिजिनली स्पेशल ऑफिसर्स था? हाँ, हम लोगों ने देखा यार स्पेशल ऑफिसर था, आर्टिकल भी याद है हम लोगों को, नीचे कमेंट बॉक्स में चलिए आर्टिकल भी बता दीजिए, दो क्वेश्चन हो गए आप लोगों के लिए, कौन सा आर्टिकल था, ठीक है।
तो यहाँ पर था, हाँ सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही हो गई यार। सेकंड पे चलते हैं, National Commission for S C came into existence two thousand one, two thousand one में आया था क्या? नहीं भाई, टू थाउजेंड फोर में आया था। ओके, टू थाउजेंड फोर में एग्जिस्टेंस में आया था, अभी हम लोग पीछे डिस्कस करके आए हैं। इसके अलावा eighty eighty eighth amendment bifurcate, मतलब किसने दोनों डिवाइड किया था एस सी और एस टी कमीशन को, तो आप लोग एक बार देख लीजिए, आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आ जाएगी। सबसे पहला तो ये हो गया, आप लोग देख लीजिए आर्टिकल भी यहाँ पे हो गया, थ्री थर्टी एट आर्टिकल हो गया, ठीक है। इसके अलावा ये हमारा पूरा प्रोसेस था। नेक्स्ट स्लाइड पे जब हम लोग गए थे तो आप लोगों ने यहाँ पर देखा एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत इसको बाइफोरकेट किया गया था। ओके, तो एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत याद रखिएगा, ठीक है, तो ये बिल्कुल भी भूलना नहीं है। और एट्टी नाइन्थ कमीशन के तहत बाइफोरकेट करके came into existence two thousand four. तो क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर आ गया एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, तो दूसरे वाला ये तीसरे वाला गलत हो गया, और टू थाउजेंड फोर ये भी गलत हो गया, तो आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया वन। तो इस तरीके से अगर आप लोग क्वेश्चन को प्रिपेयर करेंगे तो आप लोगों को कभी भी कोई भी मतलब प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, यहाँ पर की जा रही है बात फंक्शन की, तो यहाँ पर भी आप लोगों को वीडियो को पॉज करना है, उसके बाद में आगे आप लोगों को बढ़ना है, ठीक है। नेशनल कमीशन के जो फंक्शन है एस सी के, उसके आप लोगों को देखना है। सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन की बात की गई थी, कोई भी मैटर है related to safe guard S C की, जी हाँ बिल्कुल सही है, एकदम सही बात बोली गई है, यही काम करता है। प्रेसिडेंट को रिपोर्ट सबमिट करता है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर पार्लियामेंट भी लिखा जा सकता है आप लोगों के लिए, तो कंफ्यूज नहीं होना है। पार्लियामेंट भी आ सकते हैं यहाँ पे और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी आ सकता है, कोई भी कुछ भी बात लिख सकते हैं। तो प्रेसिडेंट है, ठीक है ना, तो प्रेसिडेंट के सामने यहाँ पर रिपोर्ट प्रेजेंट कर, तो present the report with president, तो पार्लियामेंट भी आ सकता है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी आ सकता है या कैबिनेट भी दे सकते हैं, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। दूसरा सही है, बिल्कुल सही है। Advise planning process for the socio economic development of the S C, हाँ बिल्कुल एडवाइज करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को भी और स्टेट गवर्नमेंट को भी, तो दोनों के लिए एडवाइजरी फंक्शन का काम करता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया ऑल ऑफ the above. ठीक है, फिर से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्वेश्चन को बिल्कुल आप लोग पहले देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, आंसर देने के बाद में आगे बढ़िएगा। गलत हो जाएगा तो कोई गड़बड़ नहीं होगा आप लोगों के लिए, यहाँ पर कोई आप लोगों को सजा नहीं दी जा रही है, पेनल्टी नहीं है आप लोगों के ऊपर, और कोई यहाँ पर आप लोगों को ये भी नहीं है कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि यार किसी ने मैं तो गलत दे दिया, सामने वाले ने सही दिया होगा। अगर गलत दे रहे हैं तो और अच्छी बात है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। सही वाला तो जानते ही उसको ज्यादा सीखने को नहीं मिलेगा, पर गलत वाले को कम से कम बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो इंसल्ट फील नहीं करना है किसी भी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है कि पावर क्या है National Commission for Scheduled Caste की। सबसे पहली बात की गई है commission has the power of criminal court. अभी डिस्कस करके आए हैं भाई साहब, क्रिमिनल कोर्ट नहीं था वहां पर, कुछ और था, क्या था, सिविल कोर्ट की बात की जा रही थी वहां पर। ओके, तो पहले वाला गलत हो गया, यहाँ पर पहले वाला गलत हो गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये तो हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि सब में पहले ही है। तो सीधा सीधा आप लोग इस तरीके से एलिमिनेशन की फॉर्म से भी आप लोग आंसर निकाल सकते हैं। Commission can regulate its own procedure, हाँ बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर अपना खुद का प्रोसीजर होता है, किस तरीके से इसको रेगुलेट करना है। स्टेट गवर्नमेंट कंसल्ट करती है कमीशन के साथ में ऑल मेजर पॉलिसीज और मैटर जो रहते हैं इसको अफेक्ट करने वाले एस सी को। अभी डिस्कस किया है, कोई नई नई पुरानी बात नहीं है, ताजी ताजी बात है, आप लोगों को याद ही होगा, अभी यही बात डिस्कस करके मैं आगे बढ़ा था। ओके, तो इस तरीके से ये हमारा पूरा डिस्कशन हो गया शेड्यूल कास्ट का। तीन आप लोगों के लिए क्वेश्चन भी हो गए, बोलने के लिए तीन क्वेश्चन है, इनमें से आप लोग चाहे तो दस क्वेश्चन आराम से बना सकते हैं। एक एक पॉइंट के ऊपर एक एक क्वेश्चन निकाला जा सकता है, पर मैंने कॉम्प्रिहेंसिव यहाँ पर क्वेश्चन दिया आप लोगों को स्टेटमेंट बेस्ड, जिससे कि एक जगह आप लोगों को इकट्ठा सब कुछ मिल जाए। तो ये हो गया कंप्लीट लेक्चर। लेक्चर पसंद आया तो प्लीज शेयर इसको जरूर कीजिएगा, अगर पसंद नहीं आया तो बिल्कुल शेयर मत कीजिएगा और डिसलाइक कीजिएगा। ओके, और डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, जिससे कि आगे फिर से इसमें इंप्रूव कर सकूं मैं। तो ये आज आप लोगों के लिए हमेशा अवेलेबल रहता है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, कल फिर से डिस्कस करेंगे हम यहाँ पर शेड्यूल्ड ट्राइब। और उसके बाद में आप लोग याद रखिएगा, अभी जल्दी से आप लोगों का जो नया लेक्चर भी आने वाला है, पैरेलल में एक लेक्चर आप लोगों को और मिला करेगा आपकी कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी बनाने के लिए। ओके, तो चीजों को शेयर जरूर कीजिए जिससे कि सबको फायदा हो सके। तो आज के लिए इतना ही, thanks a lot for listening, जय हिंद।